नमस्कार स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। आज के जो टॉपिक है वो सिंपल टॉपिक है, ओम का नियम, प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध, और साथ ही साथ हम लोग पढ़ने वाले हैं cell sthirnk, जिसमें से इंपॉर्टेंट कौन है, cell sthirnk है। ठीक है, तो सीधा चलते हैं पॉइंट में, और हमारा जो चैप्टर चल रही है वो चैप्टर थर्ड है। साथ ही साथ आपको प्लेलिस्ट में सेवन चैप्टर है, एट चैप्टर है, नाइन चैप्टर है, टेन चैप्टर है, ये सब का वीडियो आपको मिल जाएगा। सो प्लेलिस्ट में इंटर करिए। तो आज टॉपिक में चलते हैं हम लोग ओम का नियम। सबसे पहले तो एकदम सिंपल सी बात है, इसको आप लोग दसवीं में पढ़े होंगे, है ना। तो सबसे पहले मैं क्लियर करता हूँ एक चीज़, हम किसको क्या मानते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ये वी है ना, और यहाँ पर एक बात करता हूँ मैं आई। ठीक है, तो आपको पता होगा वी क्या है आपका, विभवांतर है। क्या है, विभवांतर। ठीक है, और आई क्या है, विद्युत धारा। ये आप लोग दसवीं में पढ़े होंगे, है ना। ठीक है, पहले इसको समझ लीजिए, उसके बाद परिभाषा समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये विभवांतर है, ये क्या है आपका धारा है। ठीक है, और ये चिन्ह है, ये समानुपाती है, अनुक्रमानुपाती क्या है मैं आगे बताऊंगा। ठीक है, और एक चीज और है हमारे पास जो आपको समझना है, आर। आर मतलब आपका प्रतिरोध होता है। क्या होता है, प्रतिरोध। ठीक है, तो अब ये समझ गए ना, तो आप परिभाषा में कोई दिक्कत नहीं होगी। ध्यान दीजिए, किसी धातु चालक अथवा विलयन में बहने वाली विद्युत धारा की प्रबलता, है ना। ये मान लीजिए एक क्या है, धातु चालक है, एक क्या है, धातु चालक, अथवा ये हमारे पास एक क्या है, विलयन है। दोनों की बात हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो किसी धातु चालक अथवा विलयन में बहने वाली विद्युत धारा, इसमें भी विद्युत धारा बह रही है, इसमें भी विद्युत धारा बह रही है। ठीक है, विद्युत धारा की प्रबलता मतलब कितनी मात्रा में विद्युत धारा क्या हो रही है, बह रही है, प्रबलता। ठीक है, इनमें भी प्रबलता है ना, किसकी, विद्युत धारा की। विद्युत धारा कौन है, आई। तो किसी धातु चालक, धातु चालक अथवा विलयन में बहने वाली विद्युत धारा की प्रबलता, मतलब सीधी बात विद्युत धारा है ना। चालक के सिरों, चालक के सिरम क्या लगता है, विभवांतर। क्या लगता है, विभवांतर, विभव का अंतर, विभवांतर। विभवांतर क्या है, इनका परिभाषा आपको पता होना चाहिए। ठीक है, इनका परिभाषा मैंने ना आपको दसवीं में बता रखी थी। जैसे कि विभव क्या है, विभव, विभव क्या है, है ना, किसी कोई भी चालक है, उस चालक के विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु तक, है ना, जो धनावेश है, अनंत से धनावेश को लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसको बोलते हैं विभव। सीधी से एक लाइन में बोलूं तो जो कहीं पर अनंत पर, अनंत पर कोई बिंदु पर, है ना, कोई अनंत पर क्या है, इकाई धनावेश है, उस इकाई धनावेश को इसके किसी भी बिंदु पर लाने के लिए जो कार्य करना पड़ेगा उसको बोलते हैं विभव, एकदम सिंपल भाषा में। ठीक है, दूसरी भाषा में विभवांतर क्या है, अब यहां से किसी धनावेश को लाकर इस, इस चालक में रखें, किसी बिंदु पर रखना तो विभव कहलाता है। अब विभवांतर क्या है, है ना, तो लाने के बाद उसी विभव, विभवान, सॉरी, उसी धनावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में के लिए जो कार्य करना पड़ेगा वही आपका विभवांतर है, विभव का अंतर है। ठीक है, एकदम सिंपल भाषा में। इसका बड़े बड़े परिभाषा आप मिलेंगे आपको, है ना, कॉलेज लेवल में। तो अभी हमारा वो मेन टॉपिक नहीं, इसलिए मैंने नॉर्मल बता दिया। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं कि किसी धातु चालक, किसी धातु चालक अथवा विलयन विलयन में बहने वाली विद्युत धारा की प्रबलता चालक के सिर, सिरों में, चालक के सिरों या विलयन में डूबे हुए दोनों इलेक्ट्रोड के मध्य, दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य लगाए गए विभवांतर के समानुपाती होता है। सीधी बात एक लाइन में ये बोला जा रहा है कि ये जो चालक है, उस चालक के जो सिरे हैं, उस सिरे में जो विभवांतर है, विभवांतर मतलब वी है, वो उस चालक में बहने वाली धारा है ना, उस धारा के क्या होता है, समानुपाती होता है। बस ये बताया जा रहा है। यहाँ बोलेंगे कि ये जो विलयन है, इस विलयन में बहने वाली जो धारा है, है ना, वो उस विलयन में डूबे दोनों इलेक्ट्रोड के मध्य लगाए गए जो विभवांतर है, इन दोनों के बीच लगा हुआ जो क्या है, विभवांतर है, उसी विभवांतर के क्या होता है, समानुपाती होते हैं। दोनों के एक साथ बोल दिया गया है, ठीक है। वैसे तो हम लोग दसवीं में क्या पढ़े थे, किसी चालक के सिरों पर लगाए गए विभवांतर है, उसके धारा के क्या होता है, समानुपाती होता है, ऐसा पढ़े थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर विलयन का यूज किया गया है, इसलिए दोनों को एक साथ बोला गया है कि किसी धातु चालक, किसी धातु चालक अथवा विलयन, अथवा विलयन में बहने वाली विद्युत धारा, इसमें दोनों में क्या होती है, बहने वाली जो विद्युत धारा है, उस विद्युत धारा की जो प्रबलता है, इन विद्युत धारा की क्या है, प्रबलता है, वह चालक के सिरों, चालक की जो सिरा है उसमें या विलयन में डूबे हैं दोनों इलेक्ट्रोड, दोनों इलेक्ट्रोड के मध्य लगाए गए विभवांतर के क्या होता है, समानुपाती होता है, यही बोला जा रहा है, ठीक है। यदि, यदि है ना, दोनों इलेक्ट्रोड के बीच या चालक के सिरों में, है ना, यहाँ पर लिखना, मैं लिख नहीं रहा हूं, यदि है ना दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य है ना विभवांतर वी हो, दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य विभवांतर वी हो, या ऐसा लिख सकते हो, यदि चालक के सिरों पर, या पूरा लिखो जी, यदि चालक के सिरों पर या, या दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य विभवांतर वी हो तो, वी हो तो, ध्यान दीजिएगा, चालक के सिरों, चालक के सिरों या, या दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य विभवांतर वी हो तो, वी हो, वी हो तथा धातु चालक, धातु चालक या विलयन में बहने वाली धारा आई हो, इसको लिखना है लिख देना, नहीं लिखना है तो कोई दिक्कत नहीं है ना, इतना लिखना है लिख देना कि चालक के सिरों या दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य विभवांतर वी हो तथा चालक के सिरों नहीं तथा चालक में बहने वाली या विलयन में बहने वाली विद्युत धारा आई हो तो क्या है नियम के अनुसार वी विभवांतर समानुपाती आई।
वी समानुपाती चिन्ह हटाएंगे तो यहाँ पर एक स्थिरांक लग जाएगा आर आई, ठीक है, जहां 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 आर एक स्थिरांक है, जहां आर एक क्या है, स्थिरांक है, ठीक है, ओके। अब क्या कर रहे हैं हम देखो, इधर हम लोग क्या कर सकते हैं, आ, किसी भी तरह सूत्र बना सकते हैं, आर को इधर पक्षांतर कर दो या तो आई को इधर पक्षांतर कर दो, वो अपने ऊपर है, ठीक है। आई को इधर पक्षांतर करते हैं तो क्या होगा, V upon I equal to R, मतलब R equal to V upon I, ये सूत्र बन जाएगा एक, है ना। हो सकता है आप ऐसे कर दो कि आई को इधर ले जाओ तो आई इक्वल टू हो जाएगा वी अपान आर, ये भी हो सकता है, है ना। तो ये अपने पास एक सूत्र लिखना है यहाँ तक, ठीक है। ये आपका कंप्लीट हो गया ओम का नियम, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं प्रतिरोध में। अगर दसवीं लेवल वाले होंगे तो दसवीं लेवल का परिभाषा एकदम सिंपल लिख लेना, क्या सा कि किसी चालक के सिरों पर लगाया गया विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होती है, खत्म, ठीक है। प्रतिरोध अब बात करते हैं। ये एक चालक है, ये चालक में यहाँ पर ऐसे कुछ चिन्ह लगा होता है, दसवीं में पढ़े होंगे, यही प्रतिरोध है। अब इसको कैसे बताएं, ध्यान सुनिए, है ना। चलिए, किसी चालक का प्रतिरोध, ये जो चालक है उसका प्रतिरोध है ना, उस चालक में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के लिए, ये जो चालक है उसमें कोई क्या बह रही है, धारा बह रही है, ओके। तो किसी चालक का प्रतिरोध उस चालक में प्रवाहित होने हो रही विद्युत धारा के लिए, विद्युत धारा के लिए जो धारा बह रही उसके लिए, है ना, चालक द्वारा, ये जो चालक है उसके द्वारा प्रस्तुत की गई रुकावट या बाधा को कहते हैं। मतलब ये जो चालक है, इस चालक में जो धारा बह रही है उस धारा के मार्ग में जो रुकावट डालता है कौन, चालक, तो उसको क्या बोलेंगे, प्रतिरोधकता बोलेंगे, ठीक है, सॉरी प्रतिरोध बोलेंगे। क्या बोलेंगे, प्रतिरोध। तो किसी चालक का, कोई भी चालक उसका प्रतिरोध है ना, उस चालक में प्रवाहित हो रही हो रही विद्युत धारा के लिए चालक द्वारा प्रस्तुत की गई क्या है, रुकावट है। मतलब चालक के द्वारा कोई रुकावट प्रस्तुत की जा रही है किसके लिए, धारा के लिए, तो वो उसका प्रतिरोध कहलाएगा। किसी चालक का क्या कहलाएगा, वो प्रतिरोध कहलाएगा, ठीक है। तो ये प्रतिरोध है, नॉर्मल परिभाषा है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है। अब एक चीज़ और बताता हूँ आपको, ध्यान सुनना है ना। तो यहाँ पर लिख लेना, मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, ठीक है। इसका मान जो प्रतिरोध है ना, उसका मान, इसका मान चालक की लंबाई, चालक की लंबाई क्या प्रदर्शित करते हैं, एल से, चालक की लंबाई है ना के अनुक्रमानुपाती, अनुक्रमानुपाती है ना, चालक की लंबाई के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है, है ना। मतलब सीधी बात, ये आर प्रतिरोध अनुक्रमानुपाती क्या है, एल, ठीक। तथा इसको क्वेश्चन लिखना, तथा तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद, अनुप्रस्थ परिच्छेद, मैंने क्या बोला कि चालक, इसका मान है, जो प्रतिरोध उसका मान है चालक की लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। ये चालक की लंबाई एल है, ये प्रतिरोध है, इसका क्या होता है, अनुक्रमानुपाती है। तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद, इसको हम लोग प्रयुक्त करते हैं ए से, अनुप्रस्थ परिच्छेद को, ठीक है। तो अनुप्रस्थ परिच्छेद के व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, अर्थात आर व्युत्क्रमानुपाती वन अपान ए, ये हो गया, ठीक है। अब इन समीकरण दो इसको मान लेते हैं, समीकरण एक इसको मानते हैं, दोनों से लेंगे तो आर यहाँ पर ये जो चिन्ह है और यहाँ पर एल है, तो एल है ऊपर चला जाएगा यहाँ पर एक की जगह, और एक क्या हो जाएगा नीचे ही रहेगा। तो क्या हो जाएगा, सूत्र क्या आएगा आपका, आर ये हो जाएगा एल अपान ए, ये हमारा मेन सूत्र है। ये एल कौन हो गया, ये अपने पास किसका हो गया, आ, लंबाई, और इसके क्या होता है, ये अनुक्रमानुपाती, यहाँ पर तो ये अनुक्रमानुपाती है, और इसके क्या है, ये व्युत्क्रमानुपाती है, एक ही व्युत्क्रमानुपाती है, ये सूत्र प्राप्त हुआ आपको, ठीक है। या हम लोग इस स्थिरांक को हटा, सॉरी, इस अनुक्रमानुपाती चिन्ह को हटाने के लिए, व्युत्क्रमानुपाती चिन्ह हटाने के लिए हम लोग एक स्थिरांक ले सकते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ पर जगह नहीं है तो मैं आपको ऊपर लिख रहा हूँ, आप ये सब लिखने के बाद इसको लिखना, इसको लिखने के बाद अब मैं लिख रहा हूँ उसको लिखना, ठीक है। आर इक्वल टू ये ऐसा टाइप से, इसको बोलते हैं rho, R H O rho, P नहीं है ना, ये रो है, ऐसा कुछ ऐसा बनाना टेढ़ा टाइप से, रो एल अपान ए, ये वाला है, ठीक। क्यों हटाना, यहाँ पर बराबर आ गया ना इसकी जगह, ठीक है, इस चिन्ह की जगह, तो यहाँ पर हम लोग एक क्या लेंगे, स्थिरांक लेंगे। आपको पता है कि बराबर इस चिन्ह को उठाने के लिए स्थिरांक लेना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर रो यहाँ लिखेंगे, इतना लिखोगे, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे में पहले इसको लिखोगे, उसके बाद इसको लिखोगे, उसके बाद इसको लिखोगे, उसके बाद नीचे में क्या लिखोगे कि यहाँ ये जो रो है वह एक समानुपाती क्या है, स्थिरांक है, जिसे विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। मतलब क्या हो सकता है, विशिष्ट प्रतिरोध का मान ज्ञात करूं तो क्या हो सकता है, है ना, मैं आगे बताऊंगा, ठीक है, यहाँ तक आप क्लियर कर लीजिए, ठीक है। हम लोग चलते हैं विशिष्ट प्रतिरोध में, चलिए, है ना। तो आपको पता होना चाहिए कि विशिष्ट प्रतिरोध है, यही सूत्र आगे और यूज हो सकता है, ठीक है ना। यहाँ देखिए विशिष्ट प्रतिरोध, ये पॉइंट है ना, देखिए यहाँ से, किसी पदार्थ के एक घन सेंटीमीटर का प्रतिरोध, किसी पदार्थ, कोई पदार्थ है ना, कि एक घन सेंटीमीटर का प्रतिरोध उस पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। सीधी बात एक लाइन में देखो, ये एक चालक है या एक पदार्थ है, उस पदार्थ का केवल कितना, एक घन सेंटीमीटर का प्रतिरोध, पूरा प्रतिरोध नहीं, पूरे परिपथ में बहने वाले प्रतिरोध की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। वो जो चालक है उस चालक के केवल कितने, एक घन सेंटीमीटर का जो प्रतिरोध है वो उस पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है, ठीक है। आईयूपीएसी के अनुसार विशिष्ट प्रतिरोध की जगह प्रतिरोधकता का यूज किया जाता है, मतलब सीधा प्रतिरोधकता का परिभाषा है तो इसी को ही लिखना है अपने को, है ना।
और आपको यहाँ पर ये पता चल, यहाँ यहाँ पर ये मैं, ये मैंने बताया था आर इक्वल टू यहाँ पर रो एल अपान ए ऐसा बताया था ना, इसको यहाँ लिखना आप, ठीक है, कैसे, rho sorry R equal to rho L upon A. अगर मैं रो का मान विशिष्ट प्रतिरोधकता, ये विशिष्ट प्रतिरोधकता है ना, इसका मान ज्ञात करूँ तो इसको हम लोग पक्षांतर कर सकते हैं इधर इधर इनके साथ ये क्या है, गुणा है, उधर क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा, भाग हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, R upon L upon A equal to rho, तो ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका rho equal to R A upon L. ये सूत्र निकल गया किसके लिए, विशिष्ट प्रतिरोध के लिए, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए, ये पूरा लिखना है, इसको लिखना है, उसके बाद इसको, इसके बाद इसको, तीसरा हो गया। अब चौथे स्टेप में क्या लिखना है अपने को, यहाँ पर एक चीज़ देखिए, रो इक्वल टू ये आर कौन है, आर कौन है, प्रतिरोध है, प्रतिरोध का मात्रा कौन है, ओम, ठीक है, और ए कौन है अपने पास, ए अपने पास यहाँ पर बताया था अनुप्रस्थ परिच्छेद, इसका क्या है, सेंटीमीटर स्क्वायर है ना, ठीक है, और नीचे में कौन है, एल, एल कौन है, लंबाई, लंबाई के लिए भी सेंटीमीटर यूज करते हैं, ठीक है, और इसके बराबर पूरा हो जाता है ये ओम सेंटीमीटर। वैसे इसको लिखने की आपको आवश्यकता नहीं है, लेकिन हम लोग बता सकते हैं, ठीक है, इतना लिखोगे आप लोग, ठीक है। अब लास्ट में लिखना है यहाँ विशिष्ट प्रतिरोध रो की इकाई क्या होगी, ओम सेंटीमीटर होगी, ओम सेंटीमीटर होगी, व एस आई इकाई है ना, क्या होगा, ओम मीटर होगा। बस इतना लिखना है, ठीक है, ओके। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग चालकत्व में, है ना, और यहीं पर हम लोग टॉपिक के प्रबोध के आधार पर चलेंगे तो वहाँ पर मिलेगा आपको विद्युत अपघटनीय चालकता एवं विशिष्ट चालकता। हम लोग प्रतिरोध एवं विशिष्ट प्रतिरोध पढ़े हैं ना, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। चालक, चालक, चालकत्व है ना, या इसी को हम लोग बोलेंगे कंडक्टेंस, और पढ़ेंगे हम लोग विशिष्ट चालकता, ठीक है, प्रतिरोध अलग है, है ना। तो चालकता क्या है, एकदम सिंपल सी बात बता रहा हूँ, है ना। तो विद्युत अपघट्य के विलयन के विद्युत धारा को प्रवाहित करने के गुण को, विद्युत अपघट्य है, कोई विद्युत अपघट्य है ना, के विलयन के विद्युत धारा को प्रवाहित करने के गुण को विद्युत अपघट्य की चालकता कहते हैं। कुछ समझ नहीं आता इसको सुनने है ना, तो अब सिंपल ध्यान सुनिए, ये हमारे पास क्या है, एक विलयन है, है ना, इसमें डाला जाता है विद्युत अपघट्य, क्या डाला जाता है अपने पास है विद्युत अपघट्य। आपको बताया था विद्युत अपघट्य क्या है, जिसमें जिसको हम लोग यहाँ पर विलयन बनाएंगे और उनमें धारा प्रवाहित हो जाएगी, ठीक है, है ना, तो वो है आपका विद्युत अपघट्य। तो विद्युत अपघट्य के विलयन, ये विद्युत अपघट्य उसका क्या बनाया गया है, विलयन बनाया गया है। उस विलयन के विद्युत धारा, इसमें जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है उस विद्युत धारा को प्रवाहित करने के गुण को है ना, विद्युत अपघट्य के विलयन के, है ना, है ना, जो विद्युत अपघट्य का जो विलयन बना हुआ उस विलयन के द्वारा विद्युत धारा को प्रवाहित करने के गुण को विद्युत अपघट्य की चालकता कहते हैं। ठीक है, एक बार और बता रहा हूं, ध्यान सुनना कि विद्युत अपघट्य के विलयन है, विद्युत अपघट्य क्या है हमारे पास विलयन है, उस विलयन के द्वारा जो विद्युत धारा है उस विद्युत धारा को प्रवाहित करने का जो गुण है उसको उस विद्युत अपघट्य का चालकता कहते हैं कि वो कितनी मात्रा में उसमें धारा धारा बह रही है, उसको कितनी मात्रा में सजगता से प्रवाहित कर सकता है, वो चालकत्व कहलाता है। दूसरे शब्दों में देखें, किसी चालक का चालकत्व यह दर्शाता है कि कितनी सुगमता से विद्युत धारा उस चालक में से प्रवाहित होती है। सीधी बात, ये एक चालक है, चालक में धारा प्रवाहित हो रही है तो एकदम सुगमता से प्रवाहित हो रही है कि कठिनता से प्रवाहित हो रही है, वही उस चालक की चालकता कहलाएगी जी, सीधी बात है ना। तो किसी चालक का चालकत्व यह दर्शाता है कि कितनी सुगमता आसानी से विद्युत धारा उस चालक में से प्रवाहित होती है। ओके, आगे देखिए, चालक का मान चालक के प्रतिरोध के व्युत्क्रम के तुल्य होता है। ये जगह थोड़ा समझने में दिक्कत होती है, ध्यान सुन, ध्यान सुनना है ना। ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूं कि चालकत्व का मान, जो चालकत्व का जो मान है वो प्रतिरोध के व्युत्क्रम, चलो प्रतिरोध के व्युत्क्रम मतलब ये प्रतिरोध है, कौन है प्रतिरोध, ये ऐसा लिख देता हूं मैं तो ये क्या हो गया आपका अनुक्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती, समानुपाती, सभी के चिन्ह के लिए यही यूज करते हैं। ठीक है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कौन व्युत्क्रमानुपाती है, कौन समानुपाती है, कौन अनुक्रमानुपाती है, आपको पता होना चाहिए। समानुपाती, असमानु सॉरी वित्त अनुक्रमानुपाती, अनुक्रमानुपाती और क्या है व्युत्क्रमानुपाती। व्युत्क्रमानुपाती के लिए वन अपान का यूज करते हैं, पता है ना आपको। ठीक है, मतलब प्रतिरोध के व्युत्क्रम मतलब क्या होगा वन अपान आर, इसी को ही हम लोग बोलेंगे प्रतिरोध का व्युत्क्रम। प्रतिरोध है उसका क्या व्युत्क्रम। ठीक है, तो चालकत्व का मान चालक के प्रतिरोध, चालक के प्रतिरोध कौन है आर के, चालक के प्रतिरोध के व्युत्क्रम के तुल्य होता है। मतलब चालकत्व को हम लोग प्रदर्शित करते हैं माना जाए सी से, कई जगह अलग अलग तरीके से प्रदर्शित करते हैं, कई जगह चालकत्व को हम लोग प्रदर्शित करते हैं, कई जगह एस कर देते हैं, तो अलग अलग बात है। हम लोग यहाँ सी से करेंगे, कैसे करेंगे सी से। ठीक है, तो यहाँ पर चालकत्व का मान है ना, चालक के प्रतिरोध, चालक के प्रतिरोध, ये चालकत्व सी है, उसका मान है, ठीक है, उसका मान है वह प्रतिरोध के व्युत्क्रम, प्रतिरोध के व्युत्क्रम कौन है वन अपान आर के तुल्य होता है। तुल्य मतलब क्या होता है बराबर होता है। ठीक है, तो ये सूत्र निकल गया किसके लिए, चालकत्व के लिए। ठीक है, तो ये दोनों में से एक एक परिभाषा लिखेगा, दोनों अच्छा है। ठीक है, ये ज़्यादा बेटर ऊपर वाला है ना, ये हो गया। ठीक है, ओके, आगे देखते हैं कि चालकत्व की इकाई, चालकत्व की इकाई है ना ओम है ना माइनस वन या मोह होता है, एम मिहो बोलते हैं इसको, मिहो माँ मिले हो मोह होती है, हमको होती है। ठीक है, ओके, और एसआई पद्धति में, एसआई पद्धति में इसमें, एसआई पद्धति में इसे सीमेंस के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। सीमेंस, सीमेंस है ना, एस द्वारा व्यक्त किया जाता है। ठीक है, आपको बता दूं कि ओम माइनस वन बराबर होता है मो, उसका बराबर होता है एक सीमेंस। ये इतना लिख देना है अपने चालकत्व में। ठीक है, तो चालकत्व का क्लियर हो गया। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं विशिष्ट चालकत्व में। जैसे कि हम लोग प्रतिरोध के बाद विशिष्ट प्रतिरोध में गए थे ना, उसी तरह से चालकत्व के बाद विशिष्ट चालकत्व में चलते हैं। ठीक है, एकदम सिंपल सिंपल टॉपिक है, कोई बड़ी बात नहीं। ठीक है, हाँ, तो किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम, विशिष्ट प्रतिरोध कौन है? विशिष्ट प्रतिरोध आपको बताया गया था जस्ट पीछे, हमने जब विशिष्ट प्रतिरोध का परिभाषा दिया था तो आपको बताया गया था, देखो मैं क्लियर, हमने यूज किया था किसका, इसका रो का, विशिष्ट प्रतिरोध के लिए। ठीक है, है ना। तो यहां पर क्या बोला जा रहा है आपको कि किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम उसकी विशिष्ट चालकत्व या चालकता कहलाती है। वही इच्छा है, विशिष्ट चालकता बोलो चाहे विशिष्ट चालकत्व बोलो। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, सेम इस, इसी के आधार पर हम लोग सूत्र उत्पन्न करेंगे। देखो तो किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध कौन है, ये कि व्युत्क्रम, व्युत्क्रम मतलब मैंने क्या बताया, वन अपान लिखना है जो भी जिसका व्युत्क्रम है उसको, तो यहाँ पर ये रो है ना। तो किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध का हम लोग प्रदर्शित करते हैं के से, के फॉर काइट। अब ये बोला जा रहा है कि ये किसके बराबर होता है, विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम, व्युत्क्रम मतलब वन अपान पी के बराबर होता है, ऐसा है, है ना। और आपको एक चीज और पता होना चाहिए क्या, कि अभी हमने निकाला आ, कि ये वन है ना, एल नहीं है, वन है ना। अभी हमने निकाला कि रो का मतलब क्या होता है, rho P equal to R A upon L. अभी तो हमने निकाले थे क्या ऐसे, रो इक्वल टू ये, तो रो की जगह इसको रख दो तो हो जाएगा आपका K equal to one upon P. अच्छा पी की जगह हम लोग रख देते हैं किसको, आर ए अपान एल, तो ये ऊपर चला जाएगा और हो जाएगा K equal to L upon R A, है ना। ओके, ये हो गया।
तो हमको क्या सूत्र प्राप्त हुआ, K equal to one upon A, ठीक है, अच्छा आर ए है ना। वैसे इसको और बढ़ा देते हैं की जगह, यहाँ पर आर को हटाकर यहाँ पर चालकत्व जोड़ देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। कैसे जोड़ते हैं उसको बता देता हूँ मैं। K equal to L upon R A लिखा हुआ है ना, तो एल अपान ए को अलग कर देते हैं और आर वन अपान आर को अलग करते हैं, तो क्या हो जाएगा आपका K equal to one upon R, one आ गया ना यहाँ पर, एल यहाँ पर अलग नहीं होगा जी, ये देखो आप एल अपान ए और आर था, तो इसको ऊपर में कुछ नहीं मतलब एक है, इसे गुना करो तो वही मतलब है ना, एक गुणित एल करोगे तो एल आएगा, आर गुणित तो आर ए आएगा, है नहीं, तो वही मतलब है, तो इसको अलग अलग कर दिया गया है, तो ये हो गया अलग, ये दोनों है ना, और क्या हो गया एल अपान क्या है ए, ये अलग हो गया, ठीक है। और आपको एक चीज़ पता होगा, वन अपान आर का मतलब क्या होता है, वन अपान आर का मतलब क्या होता है, यहाँ पर देखो तो सी चालकत्व, तो K equal to C into L upon A, ये अपना लास्ट सूत्र निकल गया। या कह सकते हैं कि K equal to one upon A into चालकत्व, ये प्राप्त हुआ, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि के कौन है, यही आपका विशिष्ट चालकता है, और हो सकता है कि यहाँ पर आपको मात्रक पूछ दे, है ना, तो के की एस आई मात्रक एस एम माइनस वन है, है ना। चलिए चलिए अच्छी बात है, लाइन ऑफ हो गई। तो सेल sthirnk में चलते हैं हम लोग, ध्यान दीजिए। सबसे पहले आपको ये बताया गया था, मैंने बताया था मैंने चालकत्व में मैंने क्या बताया था, जो चालकत्व का जो मान है सी, वो चालकत्व का जो मान है वह किसके प्रतिरोध के व्युत्क्रम होता है, ये आपको याद रखना है पहले तो। सॉरी एल नहीं है, वन है, वन वन अपन आर, ये बताया था आपको, ठीक है, चालकत्व में। और विशिष्ट चालकत्व में क्या बताया था मैंने कि किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध है ना, उनका व्युत्क्रम, विशिष्ट चालकता, विशिष्ट प्रतिरोध कौन है, रो, विशिष्ट प्रतिरोध कौन है, रो, है ना, के बराबर क्या होता है, विशिष्ट चालकत्व होता है। विशिष्ट चालकत्व को प्रयुक्त करते हैं हम लोग कैसे, ये आपको भूल भूल टाइप्स लगेगा तो इसलिए मैं पहले लिख दिया। अच्छा ये नहीं है, एक है, हाँ, तो ये आपको समझ आया। ये सी कौन है, सी आपका है चालकत्व, विद्युत अपनी चालकता, सीधी बात है ना, वो बराबर होता है वन अपन आर के। और ये क्या है, विशिष्ट चालकता है, चालकता वो बराबर होता है वन अपान किसके, विशिष्ट प्रतिरोध के, विशिष्ट प्रतिरोध के, ठीक है। इसको मैं चेंज करके देखूं तो आर इधर पक्षांतर हो जाएगा, ठीक है, आर सी इधर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, R equal to one upon C, ऐसा हो सकता है, और इसको पक्षांतर करो तो ये होगा rho equal to one upon K, ऐसा हो सकता है। तो ये कौन है पता होना चाहिए आपको। ये क्या है आपका विशिष्ट प्रतिरोध, ये आर कौन है, ये आपका है प्रतिरोध, ठीक है। प्रतिरोध का होता है वन अपान सी। अब ये सी कौन है, सी चालकत्व है, ठीक। ये दोनों समीकरण सूत्र आप याद रखें, तभी आपको सेल sthirnk समझ आएगा, ठीक है। चलिए देखिए, किसी चालकत्व सॉरी किसी चालकता चालकता सेल है ना, चालक सेल कह सकते हैं, किसी चालकता सेल के इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी, इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी मतलब एल, जो चालक सेल है उसके जो इलेक्ट्रोड है, मान लीजिए सेल है इसमें क्या है, दो इलेक्ट्रोड है मान लीजिए, समझ लो ऐसे, है ना। वो जो इलेक्ट्रोड है वो इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी एल तथा किसी एक इलेक्ट्रोड के तल का क्षेत्रफल ए, तल का क्षेत्रफल ए को हम लोग स्मॉल एस प्रेरित करेंगे, है ना। चलिए विशिष्ट हमारे पास पॉइंट क्या है समझिए ध्यान से, ये जगह थोड़ा डिफिकल्ट होती है कि हमारे पास चालक सेल है, उस चालक सेल के जो इलेक्ट्रोड है उस इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी एल है ना, तथा किसी एक इलेक्ट्रोड, किसी दोनों में से एक इलेक्ट्रोड के तल का क्षेत्रफल क्या है ए, निश्चित रहता है, ये बताया जा रहा है। इन दोनों के बीच की दूरी और एक इलेक्ट्रोड के तल का क्षेत्रफल, उसके तल का कितना क्षेत्रफल है वो निश्चित रहता है, कभी कम ज़्यादा नहीं हो सकता। मतलब कह सकते हैं हम लोग, सीधी बात यह है आ, कि उसी के आधार पर, इनकी दूरी के आधार पर उसका क्षेत्रफल होता है, या नहीं उल्टा कह सकते हैं कि क्षेत्रफल के आधार पर क्या रहेगी, दूरी रहेगी। तो किसी चालकता सेल के इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी एल तथा किसी एक इलेक्ट्रोड के तल का क्षेत्रफल निश्चित रहता है, है ना। और इन दोनों का अनुपात, अतः इसका अनुपात एक sthirnk होता है। मतलब अनुपात मतलब एल है ना, वो अनुपात में क्या है ए, यही बोला जा रहा है क्या कि दोनों है कि क्षेत्रफल कहते क्षेत्रफल क्या होता है, निश्चित होता है। किसी चालकता सेल के इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी एल तथा किसी एक इलेक्ट्रोड के तल का क्षेत्रफल क्या होता है, निश्चित होता है। ये दोनों क्या होता है, निश्चित होता है, बराबर होता नहीं बोला जा रहा है, निश्चित होता है। अतः इनका अनुपात, इनका अनुपात मतलब एल अनुपात ए, मतलब सीधी बात एल, एल अपान ए, इनका अनुपात, इन दोनों का अनुपात एक sthirnk होता है। ये दोनों का जो अनुपात कह देंगे ना, तो यही क्या है, एक sthirnk है, उसी को हम लोग बोल देते हैं सेल sthirnk, ठीक है। तो हम लोग प्रतिदिन सेल के sthirnk को हम लोग कई जगह, कई जगह आपको यूज करते हुए देखेंगे एक्स का, है ना, और कई जगह आप लोग जी स्टार का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे जी स्टार कई जगह यूज करते हैं, कई जगह एक्स का यूज करते हैं, बुक्स में अलग अलग दिया रहता है।
तो वो आपके ऊपर है कि आप कहाँ यूज़ करते हो, ठीक है, है ना। तो इसे सेल sthirnk कहते हैं, ठीक है। तो जी स्टार से यूज़ करो या तो एक्स से कर देना, छोटा एक्स से, X equal to L upon A, ऐसा। लेकिन जी से करोगे ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना, जी स्टार, जी स्टार, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं थोड़ा सा आगे। ये तो हो गया सेल sthirnk। अच्छा, सेल sthirnk का मात्रक सी एम माइनस वन, इसको मैं माइनस वन बोलता हूँ, सब अलग अलग बोलने का तरीका होता है, है ना। ये अब एक क्वेश्चन आता है कि सेल sthirnk क्या है, तो आपको पता चल गया कि किसी, किसी चालकता सेल के इलेक्ट्रोड है, उस इलेक्ट्रोडों के बीच की जो दूरी होती है और एक इलेक्ट्रोड के तल का क्षेत्रफल होता है वो निश्चित रहता है, इसका अनुपात एक sthirnk होता है जिसे हम लोग बोलते हैं सेल sthirnk। ये तो आपको समझ आ गया। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है कि सेल sthirnk एवं विशिष्ट चालकता के बीच संबंध स्थापित करिए। विशिष्ट चालकता, आपको विशिष्ट चालकता हम लोग जब पढ़ा रहे थे तो आपको बताया गया था कि के कौन है, विशिष्ट चालकता है, ठीक है। ये सी कौन है, चालकता है, विद्युत अपघटनी चालकता, और ये क्या है आपका, विशिष्ट चालकता है, ठीक है। ये क्या है, सॉरी आर कौन है, प्रतिरोध, और ये कौन है, विशिष्ट प्रतिरोध, ठीक है। ये पी टाइप से दिख रहा है वो, है ना, रो बोलते हैं इसको। तो आपको क्वेश्चन आएगा कि विशिष्ट चालकता एवं सेल sthirnk के बीच संबंध स्थापित करिए, तो कैसे स्थापित करेंगे, देखिए ध्यान से, है ना। किसी चालक पदार्थ के लिए प्रतिरोध आर का मान, किसी चालक पदार्थ के लिए प्रतिरोध आर का मान, है ना, लंबाई एल के समानुपाती तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद के व्युत्क्रमानुपाती। ये तो मैं शुरू में बताया था आपको, है ना। क्या बताया था कि प्रतिरोध का आर का मान, प्रतिरोध जो आर है उसका मान लंबाई के समानुपाती है ना, तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती, एक अपान वन अपान ए, ऐसा होता है। तो दोनों को मिलाकर मैंने क्या बताया था आपको, आर ये चिन्ह लगा के इसको ऊपर में एल डाल दो ये वाला को, और नीचे में क्या डाल दो ए, ये वाला सूत्र बताया था आपको, ठीक है। तो ये आपका क्लियर हो गया कि किसी चालक पदार्थ के लिए प्रतिरोध का मान, जो प्रतिरोध आर है उसका मान लंबाई के समानुपाती, लंबाई के समानुपाती एवं अनुप्रस्थ परिच्छेद के, अनुप्रस्थ परिच्छेद के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। यहाँ हम लोग इसको यहाँ शुरू करेंगे, इसको आप कहाँ शुरू करोगे कि आर चिन्ह के साथ एल अपान ए, ये आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब क्या करना है अपने को कि यहाँ पर आर इक्वल टू, यहाँ पर समानुपाती या व्युत्क्रमानुपाती को हटाने के लिए हमको क्या लेना पड़ता है, sthirnk, जिसको हम बोलते हैं रो, रो, ठीक है, इंटू एल अपान ए, ऐसा आपको पता होगा, ठीक है। आपको एक चीज़ और पता होगा, है ना, कि एल अपान ए कौन है, एल अपान ए कौन है, यही एल अपान ए यहाँ पर मैंने बताया था, देखो x equal to L upon A, अर्थात G star equal to L upon A, मतलब सेल स्थिरांक, है ना। तो आप सेल स्थिरांक की जगह आप लोग एल अपान ए की जगह क्या लिख सकते हो, आप लोग एक्स लिख सकते हो, या तो क्या था जी स्टार। तो मैं जी स्टार लिख रहा हूँ, ठीक है, आप एक्स लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। रो इंटू जी स्टार यहाँ लिख देना, आप समझ जाएगा, जहाँ जी स्टार बराबर सेल स्थिरांक, ठीक है, कई जगह एक्स दिया जाता है, कोई दिक्कत नहीं है ना। अब यहाँ पर एक चीज देखिए थोड़ा से, है ना, ये मतलब वर्तमान है, जी स्थिरांक अभी वर्तमान है, पहले किया जाता था एक्स का यूज, ठीक है, याद रखिए, गोल नहीं है ना, स्टार है, ठीक है, हाँ चलो अब आगे देखते हैं। तो ये इधर हम लोग क्या है, रो है क्या, रो किधर पक्षांतर कर दो तो क्या हो जाएगा ये आर अपान रो, इसको ऐसे टेढ़ा बनाना थोड़ा सा, रो पी टाइप्स लग जाता है ना कई बार, इक्वल टू जी स्थिरांक, ठीक है। तो ये ये कौन है, आर, आर अपना क्या है, प्रतिरोध, और ये क्या है अपने पास, ये क्या है, विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध इक्वल टू जी स्थिरांक कौन है, जी कौन है, सेल स्थिरांक, स्थिरांक, यहाँ तक हो गया। आगे हम लोग बढ़ते हैं, है ना। आपको पता होगा प्रतिरोध आर, आर यहीं पर कहीं पर दिख रहा है क्या आपको, यहाँ पर दिख रहा है, दिख रहा है आर, दिख रहा है ना। R equal to one upon C, ये सी कौन है, चालकता है, आपको पता होगा वन अपान सी, सी मतलब कौन है, चालकता है। तो मैं प्रतिरोध की जगह वन अपान सी यूज़ कर सकता हूँ। तो प्रतिरोध की जगह मैं यूज़ करता हूँ, प्रतिरोध की जगह मैं यूज़ करता हूँ वन अपान चालकता, ठीक है, इस प्रतिरोध की जगह, है ना। और मेन बटा को लिख देता हूँ, ये मेन बटा, ये वाला बटा अलग है, ये इसका बटा है, इसकी जगह मैं मेन बटा लिखता हूँ। उसका विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध कौन है, विशिष्ट प्रतिरोध कौन है, ये पी, ठीक है। इसके जगह मैं लिख सकता हूँ वन अपान के, वन अपान के मतलब वन अपान के, और के कौन है, के कौन है, आपको बताया था के विशिष्ट चालकता, विशिष्ट चालकता, ये विशिष्ट प्रतिरोध है, कंफ्यूजन होती है, बार बार सुनेगा, विशिष्ट चालकता ये मेन वाला है ना, ठीक है, इक्वल टू सेल स्थिरांक, इसको जी स्टार लिख दूँ क्या, ज़्यादा बेटर रहेगा, बार बार हिंदी में थोड़ा लिखेंगे, है ना, सेल स्थिरांक। अब समझ आया आपको, ये हो गया। अगर मैं बात करूं तो ये वाला जो पॉइंट है, आपको पता है ये मेन पॉइंट है, इस ऊपर जाके वन अपान चालकता मेन बटा उसके बाद वन अपान विशिष्ट चालकता, तो ये विशिष्ट चालकता क्या है, ऊपर चला जाएगा, ठीक है, आपको पता होगा ये ये वाला भाग ऊपर जाता है, ये वाला भाग नीचे जाता है, तो क्या होगा इसका मेन मान, इसका मान हो जाएगा विशिष्ट चालकता ऊपर चला जाएगा, है ना, बटा ये चालकता क्या हो जाएगा नीचे, बराबर सेल sthirnk. हमको विशिष्ट चालकता और सेल sthirnk के बीच संबंध स्थापित करना है, ये सेल sthirnk और ये विशिष्ट चालकता, ठीक है। तो इस चालकता को इधर पक्षांतर कर दो तो हो जाएगा विशिष्ट चालकता बराबर सेल sthirnk गुणित चालकता, ठीक।